रात के दो बजे मुंबई शहर में।
मुंबई की दो बहुत ही खतरनाक गैंग्स मुंबई के बीच पर एक दूसरे के ऊपर ताबड़तोड़ फायरिंग कर रही थी। दोनों ही गैंग में 200 से भी ज़्यादा लोग मौजूद थे। वहां कई सारी गाड़ियां खड़ी थी और वो सभी लोग उन गाड़ियों को कवर की तरह यूज करके एक दूसरे पर गोलियां चला रहे थे। माइकल ने क्रेजी तरीके से ए के फोर्टी सेवन से गोलियां चलाते हुए अपने लोगों से हंसते हुए कहा।
ही हा ही हा हा हा। मुझे कोई नहीं हरा सकता। मैंने शैतान से सौदा किया है, इस मुंबई का सिर्फ एक ही किंग है, माइकल।
उसके ये कहते ही उसके आदमी जो दूसरी गैंग पर गोलियों की बौछार कर रहे थे उन्होंने आपस में कंफ्यूज्ड होते हुए बातें करके कहा।
ये लड़ाई के वक्त बॉस को क्या हो जाता है? कैसी बहकी बहकी बातें करने लगते हैं। इनका दिमाग तो ठिकाने पर है ना।
तभी उसके बगल में खड़ा पीटर माइकल को देखते हुए उससे कहता है।
पहले बॉस ऐसे बिल्कुल नहीं थे, पर जब से वो एक अनजान शख्स से मिले, उनमें एक अजीब सा बदलाव आ गया। अब वो किसी से भी नहीं डरते, फिर चाहे उनके सामने कई सारे हथियारबंद लोग आ जाए।
वो जैसे ही ये कहता है उस बीच पर धीरे धीरे धुंध छाने लगती है। धीरे धीरे करके वो पूरे बीच को अपने आगोश में ले लेती है। उस बढ़ती हुई धुंध को देख माइकल को किसी की याद आ जाती है और डर से उसकी आंखें बड़ी हो जाती है। उसने तुरंत डर में हड़बड़ाते हुए अपने मोबाइल को बाहर निकाला और उसमें आज की तारीख देखी। उसने जैसे ही आज की तारीख देखी डर में उसके हाथ पैर कांपने लगे, उसके सिर पर पसीना छाने लगा। उसने सामने की ओर देखकर कहा।
वो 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 आ चुका है मुझे अपने साथ ले जाने के लिए।
जब माइकल ये सब कह रहा था तब उसकी आंखों में वो डर दिखाई दे रहा था जो आज से पहले उसके आदमियों ने भी कभी नहीं देखा था। इतने सालों के बाद आज फिर उसे मौत से डर लग रहा था। धुंध के अंदर से माइकल के लोगों को एक काला साया उनकी ओर बढ़ते हुए दिखाई दिया। माइकल ने तुरंत डरते हुए अपने सभी लोगों से चिल्लाकर कहा।
खत्म कर दो उसे।
उसके ये कहते ही उसके आदमी अंधाधुन उस काले साए पर गोलियां चलाने लगे। जब उनके कई सारी गोलियां चलाने के बाद भी वो साया आगे बढ़ने से नहीं रुका तो ये देखकर वो सभी लोग थोड़ा डरने लगे। उन्होंने डर के साथ माइकल से कहा।
बो बॉस, आखिर ये ये है कौन?
माइकल डर के साथ उस साय को अपनी ओर बढ़ते हुए देखकर उन सभी से कहता है।
मेरी मौत।
उसके ये कहते ही धुंध के अंदर से आते हुए उस काले साय ने डर भर देने वाली आवाज में उससे कहा।
जब मैं अपने शिकार पर निकलता हूँ तो दुनिया की कोई ताकत मुझे अपने शिकार तक पहुंचने से नहीं रोक सकती।
उसने माइकल की ओर फटाक से अपनी नजरें की ओर उसे घूर कर देखते हुए कहा।
तुमने अपने लोगों को बताया नहीं माइकल कि मैं कौन हूँ और क्या क्या कर सकता हूँ।
माइकल और उसके आदमी उसकी लाल आंखें देखकर बुरी तरह डर रहे थे। माइकल ने देवा से डरते हुए कहा।
मुझे प्लीज माफ कर दो, मैं मैं मरना नहीं चाहता।
माइकल के सभी लोग डरते हुए भी देवा को शूट किए जा रहे थे, पर उनकी गन से निकली गोलियां देवा से एक फीट दूर आकर हवा में ही रुक जा रही थी। देवा ने एक ईवल स्माइल की ओर माइकल को अपनी लाल दहकती हुई आंखें दिखाकर कहा।
मरना तो कोई भी नहीं चाहता माइकल, पर एक न एक दिन मरना तो सभी को है।
वैसे भी मैंने तुम्हारे साथ सौदा किया था। उस सौदे के हिसाब से मैंने तुम्हें हर वो चीज़ दी जिसकी ख्वाहिश तुमने मुझसे की थी और उसके बदले में मैंने तुमसे तुम्हारी आत्मा मांगी।
उसने अपने हाथ में एक तलवार समन की जिसके आसपास लाल सुलगती हुई आग जल रही थी और वो तलवार एक जंजीर से बंधी हुई थी। उसकी उस तलवार को देखकर माइकल जोर जोर से अपनी जान की भीख मांगते हुए चिल्लाए जा रहा था।
मुझे छोड़ दो, मुझे जाने दो। मैं मरना नहीं चाहता।
देवा अचानक से माइकल के पास गया और फटाक से अपनी उस सुलगती हुई तलवार से माइकल का सिर अलग करते हुए अपनी लाल आंखें दिखाकर कहा।
अब जाकर नरक की भट्टी में जलो।
इतना कहते ही वो उसका सिर उसके धड़ से अलग कर देता है। ये देखते ही वहां मौजूद माइकल के लोगों की आंखें फटी की फटी रह जाती है। उन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि कैसे उनकी इतनी सारी गोलियां चलाने के बाद भी वो इंसान मरा नहीं। कैसे वो अचानक से माइकल के पास चला गया। कैसे माइकल का सिर कटने के बाद वो राख में बदलने लगा। देवा ने हल्के से अपना सिर घुमाकर माइकल के लोगों की ओर देखा। उसकी लाल आंखों को देखकर वो सभी लोग डर से कांपने लगे। डर के मारे उनके हाथ पैर भी काम नहीं कर रहे थे। देवा ने अपने जेब से अपना मोबाइल बाहर निकाला और उसमें आए एक मैसेज को देखकर स्माइल करते हुए कहने लगा।
ओ, एक और इंसान जिसे मेरी मदद की जरूरत है।
थे। इतना कह के उसने अपनी चुटकी बजाई और उसके बजते ही देवा वहां से गायब हो गया और वहां मौजूद सभी लोग देवा को भूल गए, उन्हें कुछ भी याद नहीं रहा। माइकल के लोग उसे चारों तरफ ढूंढ रहे थे पर उन्हें कहीं भी माइकल दिखाई नहीं दिया। वो सभी लड़ाई छोड़कर माइकल को ढूंढने लगे।
उधर दूसरी ओर।
देर रात चार बजे मिस्टर विक्रम जो अपनी प्रेग्नेंट वाइफ प्रिया के साथ वापस अपने घर आ रहे थे क्योंकि किसी ने उन्हें कॉल करके कहा था कि उनके डैड मिस्टर भरत बजाज को हार्ट अटैक आया है। ये खबर मिलते ही वो बिना ज़्यादा सोचे रात में ही कार से मुंबई आने के लिए निकल पड़ते हैं। वो कार चलाते चलाते अपनी प्रेग्नेंट वाइफ प्रिया की परवाह करते हुए उससे कहते हैं।
प्रिया, तुम्हें पुणे में ही रुक जाना चाहिए था। मैं किसी को भी कह के तुम्हें कल मुंबई बुलवा लेता। खामखा तुम मेरे साथ इतनी रात को परेशान हो रही हो, वो भी ऐसी हालत में।
तभी प्रिया उससे कहती है, आपने और डैडी जी ने जो कुछ मेरे लिए किया है उसके सामने तो ये कुछ भी नहीं। विक्रम प्रिया की उस बात को जैसे ही सुनता है वो उससे थोड़ा नाराज होते हुए कहता है।
ये गलत बात है प्रिया। तुम बार बार ये सब कह के मुझे बता रही हो कि तुम्हारे पेट में जो बच्चा है मैं उसका असली पिता नहीं हूँ। माना कि मैं उसका बायोलॉजिकल फादर नहीं हूँ, पर उसके लिए मैं अपनी जान भी दे सकता हूँ।
वो जैसे ही ये कहता है एक ट्रक अचानक से बिना हेडलाइट जलाए ही सामने से आता है और एक जोरदार टक्कर विक्रम की कार में मारता है। उस टक्कर के पड़ते ही विक्रम की कार आउट ऑफ कंट्रोल होकर जंगल में चली जाती है और जाकर धड़ाम से एक पेड़ से टकरा जाती है। कुछ देर बाद जब विक्रम की आंखें खुली तो उसे दिखाई दिया उसका एक हाथ खून में सना हुआ है, उससे खून टपक रहा है और वो उसे हिला नहीं पा रहा। उसने तुरंत प्रिया की चिंता करते हुए उसकी ओर देखा और उसे दिखाई दिया प्रिया के सिर पर गहरी चोट आई हुई है। उसकी चोट को देखते ही विक्रम प्रिया को कार से बाहर निकालने के लिए कार का दरवाजा खोलने की कोशिश करता है पर विक्रम दरवाजे को खोल नहीं पाता क्योंकि
आखिर विक्रम, क्या हुआ? देवा लोगों के साथ डील करके उन्हें नरक में किस वजह से डाल रहा है? क्या विक्रम अपने आप को, अपनी बीबी और अपनी बच्ची को बचा पाएगा?
जानने के लिए बने रहे back to the supreme level के साथ।